Hello guys, tarot with mother universe में आपका स्वागत है। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, अपने ऑरा को पॉजिटिव किए हुए होंगे। गाइस, आज हम जो रीडिंग कर रहे हैं उसका टॉपिक है, आप जिनके बारे में सोच रहे हो वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। ये एक general reading है गाइस, हो सकता है आपके साथ resonate करे ना करे। जो चीज़ आपकी कंडीशन के अनुसार आपको resonate करती है उसे प्लीज़ रख लीजिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। तो देरी ना करते हुए शुरू करते हैं आज की रीडिंग। देखते हैं जिनके बारे में आप सोच रहे हो वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। Okay, the lovers, tower, chariot, ace of swords, knight of swords, okay, the fool. एक बार कार्ड्स ले लेते हैं, फिर रीडिंग स्टार्ट करते हैं। Confusion, vanity, perception, okay, bottom of the deck है मिरेकल। वाओ, मिरेकल का कार्ड्स आते ही वाव आ जाता है। Okay, the master, okay, understanding, okay. I hope आपको कार्ड शो हो रहे हैं। द माइजर, ओके। तो जिनके बारे में आप सोच रहे हो वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। सबसे पहले तो गाइज मैं ये बताऊंगी कि ये ज़रूरी नहीं है कि कोई सॉरी लव रिलेशनशिप के बारे में ही हो। आप जिस किसी भी इंसान को लेकर, चाहे आपके वो फैमिली के हो, चाहे फ्रेंड सर्कल में हो, कोई भी इंसान जिस, जिसके बारे में आप सोच रहे हो ना, या जिसके बारे में आप माइंड में लेकर ये रीडिंग देख रहे हो, तो डेफिनेटली ये रीडिंग उन्हीं के लिए है, ठीक है ना। तो वैसे ही लीजिएगा आप, ठीक है ना जी, क्योंकि ये general reading है तो सबको अपने अपने कंडीशन से लेना होगा आप रीडिंग को।
ओके, तो सबसे पहले मैं ये बताऊंगी कि अगर आप में से कुछ लोगों की लव रिलेशनशिप में कोई दिक्कत चल रही है, ठीक है, दिक्कत तो चल ही रही है, दिक्कत ऐसी चल रही है कि आपको लगता है कि बस वो रिलेशनशिप ख़त्म होने की कगार पर है और ये रिलेशनशिप कुछ लोगों की लाइफ में मतलब जो आपके पार्टनर है ना या पर्सन जो है वो वहाँ नहीं रहते जहाँ पर आप रहते हो, वो कहीं दूर रहते हैं। ये लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी हो सकती है। तो वहाँ पर मैं ये बताऊंगी कि आपकी रिलेशनशिप में एक टॉवर मोमेंट चल रहा है जी। सॉरी, लेकिन कार्ड्स में है, मैं बताऊंगी, गाइडेंस जो आ रही है वो मुझे वही देनी होगी, ओके ना। तो अभी बहुत आपको ऐसा फील हो रहा है कि जैसे आपकी रिलेशनशिप ख़त्म होने वाली है, तो वहीं आपके पार्टनर जो है ना, आपके पार्टनर जो लॉन्ग डिस्टेंस में रहते हैं, वो उनके दिमाग में ये चल रहा है कि कैसे भी करके वो इस रिलेशनशिप को वापस ठीक करने की कोशिश करेंगे, चाहे परिस्थिति कितनी भी बिगड़ी हो, कितनी भी बिगड़ी हो, उसके बावजूद वो इस रिलेशनशिप को ठीक करना चाहते हैं। उनके दिमाग में यही चीज़ चल रहा है, वो आपको खोना नहीं चाहते, किसी भी हाल में आपको खोना नहीं चाहते। कंफ्यूज थे वो डेफिनेटली, पहले आपको लेकर कंफ्यूज थे, नो डाउट, आप भी कंफ्यूज थे, है ना, वो भी कंफ्यूज थे, आप भी कंफ्यूज थे, लेकिन उनका कंफ्यूजन दूर हुआ है और वो कैसे भी करके इस रिलेशनशिप में एक बैलेंस लेके आना चाहते हैं। तो अभी वो यही सोच रहे हैं कि कैसे भी करके वो दूर रहते हैं ना आपसे, तो वो जैसे तैसे करके बहुत जल्द आपसे मिलने के लिए आना चाहते हैं। उनके दिमाग में ये चल रहा है कि आपसे मिलकर चीज़ों को सुलझाया जाए, चीज़ों को सुधारा जाए, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको भी लग गया है अब कि ख़त्म हो चुकी है ये, ये रिलेशनशिप या हो जाएगी, ठीक है, ये आपको लग रहा है, लेकिन वो तो अपने तरीके से कोशिश करना चाहते हैं जी। आपके जो पर्सन है ना, वो ये कोशिश करना चाहते हैं कि ये रिलेशनशिप वापस सुधर जाए, वापस ठीक हो जाए, और ये बहुत जल्द आपसे मिलने के लिए आएंगे और ये रिलेशनशिप में एक सुधार भी होगा, एक नई शुरुआत चाहते हैं इसमें, इस रिश्ते में, और वो वो सुधार होगा, ये इस रिश्ते की एक नई शुरुआत भी होगी, ठीक है ना। तो कुछ के लिए ये है कि आपके पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं और इसी चीज़ के बारे में उनके दिमाग में चीज़ें चल रही है, ठीक है। कुछ लोगों के बारे में मैं ये बताऊंगी कि आप जो है ना अभी काफ़ी अकेले फील कर रहे हो। जैसे कुछ हमारे व्यूवर्स हो सकते हैं कि कुछ एज में है, ठीक है ना, तो आपको फैमिली की तरफ से हो सकता है कि परेशानी हुई है अभी इन दिनों में और आप बहुत अकेला फील कर रहे हो क्योंकि आपका, आपकी बात सुनने वाला कोई नहीं है। आप बताओ तो किसे बताओ, फैमिली के बात बाहर जाके किसी को पहचान वाले को कहना आपके लिए अच्छा भी नहीं। एकदम अलोन अलोन से फील कर रहे हो, लोनली फील कर रहे हो आप। तो आपके लिए मैं ये बताऊंगी कि आपको, आपके लिए कोई एक मित्र आने वाला है जिसे आप एकदम अपने मन की बात खुलकर बता सकते हैं ना, वैसा कोई मित्र आपकी लाइफ में आने वाला है। और ये मित्र आपको कहीं गार्डन में मिलेगा डेफिनेटली। तो वहाँ बातचीत करते करते आपकी दोस्ती बहुत अच्छी हो जाएगी, जहाँ आप अपने मन की बात पूरी तरीके से खुलकर कह सकते हो और वो भी अपने मन की बात खुलकर कह सकते हैं, जहाँ आपको इस चीज़ की टेंशन नहीं होगी कि ये आपकी जान पहचान में है या आपकी बात कहीं और कर दे, ऐसा आपको नहीं लगेगा, ठीक है ना। तो कुछ के लिए तो मैं डेफिनेटली बताऊं कि आपकी लाइफ में कोई ऐसा पर्सन आने वाला है जो आपकी दुख तकलीफ के का साझेदार बने, ठीक है ना, तो वैसा कुछ होगा, ठीक है। कुछ के लिए मैं बताऊं कि आपको लेकर कुछ लोगों की थिंक ऐसी है कि आपको बहुत घमंडी समझा जाता है। <laughs> मतलब उनका <laughs> सोचने का तरीका आपके लिए, आई एम सॉरी, <laughs> आपको बहुत ज़्यादा घमंडी समझा जाता है। अब ये पता नहीं उनके दिमाग में क्यों है, या तो आपकी स्टेबिलिटी को देखकर या आपकी पर्सनालिटी को देखकर, और दोनों ही, दोनों में ही मैं कह सकती हूँ कि है आपका रुतबा, है आपकी पर्सनालिटी कुछ ऐसी, लेकिन आपका ऑरा कुछ ऐसा है ना कि आप घमंडी नहीं हो। मुझे पता है, मतलब कार्ड्स के जरिए बता सकती हूँ, है ना, कार्ड्स के जरिए मैं बता सकती हूँ कि आप में घमंड नहीं है, लेकिन आपको लेकर लोगों की थिंक ये रहती है। और आपने सुना भी है कई बार कि लोग जब पहले आपसे बात नहीं करते ना, या आपकी बात नहीं होती, तब तक तो वो उनके दिमाग में यही चलता है घमंडी। फिर आपसे बात होने के बाद वही लोग आपको बोलते हैं कि अरे मैंने तो आपके बारे में सुना था और ये ऐसा लगा भी मुझे कि आप घमंडी हो, लेकिन आप हो तो नहीं। <laughs> ऐसा कुछ है, <clears throat> ठीक है ना। कुछ के लिए मैं ये बताऊं कि कुछ लोग आपकी लाइफ में ऐसे हैं जो आपके बारे में ये सोचते हैं कि आप काफ़ी इंटेलिजेंट हो, ठीक है। हितैषी लोग भी बहुत होते हैं, है आपकी लाइफ में भी है, कुछ की लाइफ में डेफिनेटली है, जो ये सोचते हैं कि आप ना, आपकी इंट्यूशन बहुत तगड़ी है, बहुत शानदार है, लेकिन कहीं ना कहीं आप अपनी सेल्फ वर्थ नहीं पहचानते।
कि मतलब जिस काबिल आप हो ना वहाँ तक आप नहीं पहुँचते, आपका कॉन्फिडेंट कहीं ना कहीं लूज़ है। और ऐसे लोगों ने आपका कॉन्फिडेंट बढ़ाने के लिए काफ़ी प्रयास भी किए हैं, काफ़ी कोशिशें भी की, लेकिन पता नहीं क्यों कोई फोबिया है आपको, पता नहीं क्या है कि आप अपनी सेल्फ वर्थ नहीं पहचान पाते। कुछ लोगों ने तो आपके इंट्यूशन का पावर देखा है कि आपने जो कोई चीज़ होने वाली होती है वो पहले ही बता देते हो, तो उनको भी पता है कि आपकी इंट्यूशन कितनी तेज़ है। तो फिर आप अपने सेल्फ वर्थ क्यों नहीं पहचान पाते, क्यों नहीं समझ पाते, अपनी लाइफ का नज़रिया थोड़ा अपने लिए चेंज क्यों नहीं कर पाते? तो आपके हितैषी लोग आपके बारे में ये भी सोचते हैं, और कुछ की लाइफ में लोग ये भी सोचते हैं कि आप अपनी लाइफ में बंधे बंधे से क्यों रहते हो। अच्छे लोग आपकी लाइफ में भी है, वो ये सोचते हैं कि आपको जो आपने जो ये खुद को खुद के लिए जो बाउंड्रीज बना के रखी है ना, दूसरों ने तो आपकी लाइफ को कंट्रोल किया ही किया, लेकिन आप भी उस बाउंड्री को पार करने में कहीं ना कहीं हिचकिचाते हो ना। तो जो आपका अच्छा चाहने वाले हैं वो आपके बारे में यही सोचते हैं कि ये क्यों इस बाउंड्री में रह रहे हैं, क्यों इस बाउंड्री को तोड़ नहीं रहे। वाकई में इतने अच्छे लोग भी होते हैं लाइफ में, सारे के सारे बुरे नहीं होते हैं। देखो, कुछ आपको अपनी सेल्फ वर्थ पहचानने के लिए तत्पर हैं, प्रयास करते हैं, तो कुछ आपको इस कंट्रोल वाली ज़िंदगी से बाहर निकालना चाहते हैं कि आप कठपुतली जैसे ना रहो, उस बाउंड्री से बाहर निकलो, अपने आप को पहचानो, आपका नज़रिया चेंज करवाने की कोशिश करते हैं, बट आपका आप उनकी बातों को ना सीरियसली नहीं लेते, सच बताऊं। <laughs> ये तो है, आप एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देते हो, क्योंकि आपको लगता है ये तो होगा नहीं, और वो आपको ऐसे ही बड़ा चढ़ा कर कहने की कोशिश कर रहे हैं, पर ऐसा नहीं है। यहाँ पे कार्ड्स बता रहे हैं आपको बाउंड्रीज खुद को तोड़नी पड़ेगी, क्योंकि कुछ तो लोगों ने बनाई है आपकी लाइफ को कंट्रोल कर करके, और कुछ आपने बना दी। ये तो चीज़ें गलत हो रही है ना, इससे बाहर निकलो, फिर देखो आप अपनी सेल्फ वर्थ भी पहचानोगे और काफ़ी सक्सेस भी हासिल करोगे, ठीक है ना। तो आपके लिए ये है कि कुछ लोग आपके बारे में इतना अच्छा सोचते हैं, ठीक है, ये आपके फैमिली के लोग हो सकते हैं, क्योंकि मोस्टली इतना अच्छा चाहने वाले तो फैमिली के लोग ही हो सकते हैं और फ्रेंड्स भी हो सकते हैं, है ना।
कुछ की लाइफ में मैं बताऊँ कि आपके बारे में लोग ये सोचते हैं कि आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं, बहुत ज़्यादा। किसी भी चीज़ को या किसी भी डिसीजन को लेने में आप सक्षम नहीं हैं। आपको हर किसी डिसीजन, कोई भी मुद्दे पर डिसीजन लेने के लिए किसी के हेल्प की आवश्यकता पड़ती है। तो आपके बारे में ऐसा भी सोचा जाता है कि अकेले आप किसी डिसीजन पर पहुंचने में काबिल नहीं हो। ये कंफ्यूजन दूर कर दो ना ऐसे लोगों का। <laughs> क्योंकि इत, इतने भी कंफ्यूज नहीं हो जितना लोग सोच रहे हैं आपके बारे में, क्योंकि आपने अपनी लाइफ के काफ़ी सारे मेजर डिसीजन जो है ना खुद लिए हैं। बट होता है कुछ लोगों का ठप्पा लगाना, बस वैसा ही कुछ ठप्पा लगता है आप पर, और वो भी समय आने पर अपना फट भी जाता है। तो आपको इस इस बात को ज़्यादा अपने दिमाग पर लेने की आवश्यकता नहीं है। बस ये रीडिंग में आया है तो मुझे बताना था, ठीक है ना। तो आपको इस बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आपने लिए हैं, कार्ड्स बता रहे हैं। अपने लाइफ में बड़े-बड़े डिसीजन आपने खुद लिए हैं और वो सक्सेस भी रहे हैं। तो लोग चाहे कुछ भी सोचे, फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, है ना। बस ऐसे ही इसी कॉन्फिडेंस से आगे बढ़ो आप, ठीक है ना गाइस। तो हर किसी की लाइफ में अलग-अलग पर्सन जो है आपके बारे में ऐसे सोच रहे हैं जिनके बारे में मैंने आपको बताया। तो आई होप आपको रीडिंग पसंद आई है। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कमेंट लाइक शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।